गियरलेस, कंफर्टेबल, बिग स्पेस और बढ़िया माइलेज स्कूटर होते ही हैं एकदम फैमिली फ्रेंडली। दोस्तों, बड़े हो या छोटे, मेल हो या फीमेल, स्कूटर सबके लिए बेस्ट टू व्हीलर चॉइस होती है, क्योंकि सिटी ड्राइविंग से लेकर थोड़ी बहुत हाईवे ड्राइविंग करने तक स्कूटर हर तरीके से एकदम परफेक्ट फैमिली व्हीकल है, है ना। और Hindi Auto News के इस वीडियो में हम बात करेंगे top five scooters under 1 lakh rupees के बारे में। इस लिस्ट में हमने सभी 125 सीसी स्कूटर्स को शामिल किया है जो माइलेज के साथ साथ बेहतरीन परफॉर्मेंस देती हैं यार। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज की video. Number one, Honda Activa 125। India की most selling scooter Honda Activa के हर महीने करीबन डेढ़ लाख से दो लाख यूनिट्स बिकते हैं और ये रिलायबल स्कूटर काफी ग्राहकों की पहली पसंद है। होंडा एक्टिवा के दो वेरिएंट आते हैं, जिसमें से 125 सीसी वेरिएंट है activa 125, जिसका 125 सीसी का फैन कूल्ड इंजन 8.18 bhp पावर और 10.3 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। यूजर एक्सपीरियंस के मुताबिक ये स्कूटर 45 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज बहुत ही आसानी से निकाल कर दे देता है। और इस स्कूटर के बेस मॉडल की दिल्ली ऑन रोड प्राइस है 88,200 रुपीस। Number two, TVS Jupiter 125। देश के दूसरे सबसे best selling scooter TVS Jupiter के 125 सीसी वेरिएंट में 124.8 सीसी का एयर कूल्ड इंजन दिया गया है, जो कि 8.04 bhp की पावर और 10.5 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। अब यूजर एक्सपीरियंस की बात करें तो इसके मुताबिक ये स्कूटर 50 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज बड़ी आसानी से निकाल कर दे देता है। और हाल ही में लॉन्च हुए jupiter 125 का लुक एंड फीचर काफी ज्यादा न्यू एंड रिफ्रेशिंग है। वहीं इसमें बूट स्पेस भी काफी ज्यादा है, इसीलिए सिटी ड्राइविंग के लिए ये एक बेस्ट चॉइस हो सकता है। प्राइसिंग की बात करें तो jupiter 125 के ड्रम ब्रेक मॉडल की दिल्ली एक्स शोरूम प्राइस है ninety five thousand rupees. Number three, Suzuki Access 125। Suzuki का ये स्कूटर अपने बेस्ट परफॉर्मिंग 125 सीसी के एयर कूल्ड इंजन की वजह से जाना जाता है। ये engine 8.6 bhp power and 10 newton metre का पीक टॉर्क जनरेट करता है। अब खास बात यह है कि सुजुकी access 125 45 से लेकर 50 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज बड़ी आसानी से निकाल कर दे देती है और इस स्कूटर की टॉप स्पीड है 90 किलोमीटर पर आवर। वहीं प्राइसिंग की बात करें तो इस स्कूटर के बेस वेरिएंट की ऑन रोड प्राइस है 94,500 rupees. Number four, TVS Ntorq 125। Specially Indian youth को काफी ज्यादा पसंद आने वाली टीवीएस के इस स्कूटर के डिजाइन तो भाई क्या ही बोलो यार, काफी कूल है। वहीं इसके ग्राफिक्स और digital instrument cluster and Bluetooth connectivity features इसके ओवरऑल एक्सपीरियंस को बेहद ही खास बनाते हैं। इस स्कूटर में दिया गया 125 सीसी का इंजन 9.25 ब्रेक हॉर्स पावर और 10.5 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। हालांकि परफॉर्मेंस ज्यादा होने की वजह से इस स्कूटर की माइलेज सेगमेंट के बाकी स्कूटर से थोड़ी सी कम है, यानी कि 42 किलोमीटर पर लीटर की है और टॉप स्पीड 95 किलोमीटर पर आवर की है।
कीमत के मामले में ntorq 125 की ऑन रोड प्राइस 93,500 रुपीस से शुरू होती है। नंबर फाइव, suzuki avenis. हालांकि दोस्तों आपको सुजुकी का ये नया स्कूटर ntorq से इंस्पायर्ड लग सकता है, लेकिन इसका लुक भी काफ़ी अट्रैक्टिव है और पर्सनली मुझे तो ब्लैक एवेनिस स्कूटर काफ़ी ज़्यादा कूल लगता है। इस स्कूटर में 124 सीसी का एयर कूल्ड इंजन दिया गया है जो कि 8.6 ब्रेक हॉर्स पावर और 10 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। प्राइसिंग के मामले में इस स्कूटर के स्टैंडर्ड एडिशन की ऑन रोड प्राइस है one lakh five thousand five hundred rupees. हाँ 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 पता है इसकी प्राइस 1 लाख रुपीज से थोड़ी सी ज़्यादा है, लेकिन हाँ डोंट वरी, फेस्टिवल में ऑफर्स मिल जाएगा तो ये आ जाएगी यार 1 लाख के किफ़ायती दाम में, और क्या। तो दोस्तों इन टॉप 5 125 सीसी स्कूटर्स में से आपको कौन सा स्कूटर सबसे ज्यादा पसंद आया comment सेक्शन में comment करके जरूर बताइए। वीडियो के सेकंड पार्ट को देखने के लिए वीडियो को लाइक ज्यादा से ज्यादा और हमारे चैनल Hindi Auto News को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।